तो गाइस अभी हम लोग इस वेबसाइट को बनाने के लिए क्या करते हैं, जैसे हमारा वर्डप्रेस इंस्टॉल हो चुका है तो हम लोग जो यूज़र नेम पासवर्ड लेके बनाए थे वो हम लोग यहाँ पे लॉगिन कर लेते हैं, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो हम लोग अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में आ चुके हैं और ये एक्चुअली हमारा जो डैशबोर्ड है वो बिल्कुल फ्रेश न्यू डैशबोर्ड है। आप अगर आप लोग भी सेम प्रोसेस फॉलो करोगे तो आराम से आपका हो जाएगा, क्योंकि मैं आपको एकदम फ्रेश दिखा रहा हूँ, मतलब ए टू जेड दिखा रहा हूँ। ऐसा नहीं कि मैं कुछ कर ले रहा हूँ उसके बाद दिखा रहा हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा, यहाँ पे आप क्या करो, थोड़ा सा आप अपना माउस कर्सर को ले जाइए विजिट साइट पे, राइट क्लिक करके open link in new tab. तो आप देखिएगा अपना आपका जो वेबसाइट है कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। अगर आप लोग 2022 में अपना वेबसाइट बना रहे हो तो ये 2022 का वर्डप्रेस का क्लासिक थीम है जो इन लोगों का ऑलरेडी प्री इंस्टॉल्ड रहता है, ठीक है। तो हेलो वर्ल्ड बोल के एक पोस्ट, डमी पोस्ट यहाँ पे दिया गया है, तो कुछ इस तरीके के आपको पोस्ट दिखेंगे, ठीक है। क्लासिक पोस्ट या क्लासिक थीम आपको बेसिकली यहाँ पे इस तरीके का देखने को मिलेगा। तो क्या करते हैं, इसको हम लोग अभी के लिए बंद कर देते हैं। तो हमें अपना वेबसाइट को सुंदर बनाने के लिए एक अच्छा खासा थीम चाहिए, ठीक है। तो थीम बहुत तरीके के हो सकते हैं। आप देखिए यहाँ पे आपके पास ऑप्शंस हैं, ये सब ऑप्शंस आपको शुरू में मिलते हैं एंड उसके बाद हम लोग काफी सारे प्लगइन्स, प्लगइन्स मतलब आप सोच सकते हो एक्स्ट्रा फीचर्स, ठीक है। काफी सारे प्लगइन्स इंस्टॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे काफी सारी चीजें देखने को मिलेगा इस साइड, ओके। इस लेफ्ट साइड में आपको काफी सारी चीजें देखने को मिलेगा आपके डैशबोर्ड में, डैशबोर्ड में, ठीक है। और फिलहाल तो हमें बहुत ही बेसिक चीजें देखने को मिल रहा है जो कि हमें कुछ खास फिलहाल अभी काम नहीं है, आगे जाके हो सकता है इन बेसिक चीजों को भी हमें थोड़ा सा देखना पड़े। तो चलिए थोड़ा सा बेसिक चीजें जो है जो मैं आगे आप लोगों को दिखा देना चाहता हूँ वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले ना आप लोग सेटिंग में जाइए एंड जनरल पे जाइए। तो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, आप लोग थोड़ा बेसिक सेटिंग्स पहले कर लीजिए, बाकी अपना वेबसाइट डिजाइन हम लोग करते रहेंगे। तो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो साइट का टाइटल दिया हुआ है, ठीक है। साइट का टाइटल है डब्ल्यू पी फाइल्स। मेरे केस में आ, मेरा वेबसाइट का नाम है डब्ल्यू पी फाइल्स। अब यहाँ पे एक टैगलाइन आपको देना चाहिए जो कि डिफॉल्ट टैगलाइन होता है जस्ट अनदर वर्डप्रेस साइट। तो इसको हम लोग चेंज करेंगे एंड हम लोग आ, ये लेंगे, मतलब कुछ अपना टैगलाइन देंगे साइट में जिससे कि हमारा वेबसाइट डिफाइन हो लोगों को, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे आप हमारे टैगलाइन को चेक कर सकते हो, cheap premium WordPress themes and plugins. मतलब इस वेबसाइट में लोगों को चीप प्राइस में premium WordPress themes and plugins मिलते हैं। ओके, ये आ, अगर आप लोगों का एडमिनिस्ट्रेशन ईमेल आईडी ठीक नहीं है तो बिल्कुल ठीक कीजिए। एंड यहाँ पे मेंबरशिप पे आप लोग एनी एनीवन कैन रजिस्टर पे क्लिक कीजिए, ठीक है। एंड यहाँ पे सब्सक्राइबर नहीं, यहाँ पे बेसिकली ठीक है अभी के लिए सब्सक्राइबर ही ठीक है, और बाकी ये सब टाइम डेट आप लोग किस तरीके से अपने वेबसाइट में चाहते हो ये सब रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। सेव चेंजेस पे हम लोग क्लिक करते हैं। अब देखिए यहाँ पे हम लोग राइटिंग पे आते हैं। ओके, तो राइटिंग पे फिलहाल के लिए हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये ऐसे ही रहने दीजिए। बाद में हो सकता है कुछ फीचर्स के साथ हमें चेंज करने पड़े।
आप यहाँ पे रीडिंग चेक कर सकते हो। रीडिंग में भी कुछ इस तरीके से फिलहाल के लिए रहने दीजिए, बाद में हम लोग चेक कर लेंगे। डिस्कशन मीडिया ये सब छोड़ते हैं, परमालिंक्स पे चलते हैं। तो यहाँ पे आपको पोस्ट नेम सिलेक्ट करना है, ठीक है, ये अच्छा रहता है बाकी सबके मुकाबले। पोस्ट नेम सिलेक्ट करके सेव चेंजेस पे क्लिक कीजिए तो आपका काम बन जाएगा। सेटिंग में बस आपको इतना ही छेड़खानी करना है फिलहाल के लिए। अब मैं आपको कुछ और चीज़ें दिखाता हूँ, जैसे कि मैं पोस्ट पे चलता हूँ। ये सब ये सब चीज़ें मैं आपको बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ जो आपको पहले कर लेना है। तो ये जो एक डमी पोस्ट है हमारे पास, इसको आप लोग व्यू पे राइट क्लिक करके देख सकते हो, जो मैंने आपको ऑलरेडी दिखाया भी था, हेलो वर्ल्ड, जस्ट इतना ही पोस्ट लिखा हुआ है और बहुत ही गंदा अभी हमारा वेबसाइट दिख रहा है, मुझे पता है, बट don't worry, हो जाएगा सब कुछ ठीक। यहाँ पे हम लोग ट्रैश पे क्लिक कर देते हैं इसको, यानी कि डिलीट कर देते हैं। अब सीधा सीधी आप लोग कैटेगरीज पे चलो और कैटेगरीज में हमें अनकैटेगराइज्ड बोल के एक कैटेगरी दिखता है, ये डिलीट नहीं होगा, इसका हम लोग बाद में नाम चेंज करके अपना कुछ बना लेंगे बाद में, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे Tags में भी आपको नो टैग फाउंड होना चाहिए, अगर कोई दूसरा उल्टा पुल्टा टैग होता है तो डिलीट कर दीजिए शुरू के लिए। मीडिया में कोई इश्यू नहीं है, मीडिया में शायद अभी कोई होगा भी नहीं, आप लाइब्रेरी में सिंपली चलो एंड यहाँ पे अगर कुछ होता है तो डिलीट कर दीजिए, क्योंकि हम लोग चाहते हैं कि अपना वेबसाइट बिल्कुल ही क्लीन रहे, किसी भी तरह का उल्टा उल्टा फाइल ना हो। तो यहाँ पे पेजेस पे चलते हैं, ऑल पेजेस पे। यहाँ पे देखिए आपको दो पेज देखने को मिलता है, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो सब कुछ सिलेक्ट हो गया, इसको मैं कर दूंगा move to trash and apply. तो कुछ इस तरीके से भी हम लोग डिलीट कर सकते हैं चीज़ों को। ये अभी भी आप ध्यान रखिएगा, अगर आप फिर से ऑल पेजेस के ऑप्शन में आओगे तो no tags no pages found दिखेगा, बट यहाँ पे ट्रैश वाला फाइल में आपका ये सब दिखेगा, तो आप बाद में रिस्टोर कर सकते हो, बट कोई जरूरत नहीं है। आप यहाँ पे आप सिंपली डिलीट परमानेंटली पे क्लिक कर सकते हो ट्रैश में आके। ओके, हमारे वेबसाइट में किसी भी तरह का कुछ हमें उल्टा पुल्टा चाहिए नहीं, नहीं तो वेबसाइट हमारा स्लो होगा। तो कमेंट्स में कुछ नहीं है, अच्छी बात है। अब अपीयरेंस में बाद में चलता हूँ, प्लगइन्स में देख लेते हैं क्या क्या प्लगइन इंस्टॉल्ड है। तो प्लगइन्स में इंस्टॉल्ड प्लगइन पे हम लोग चलते हैं और ये सब प्लगइन्स बेसिकली हमारा इंस्टॉल्ड है शुरू शुरू में। लाइट स्पीड कैश ये रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाकी हेलो डॉली और आस्कीमेट एंटी स्पैम को डिलीट कर देते हैं, कोई काम का है नहीं देखा जाए तो, बाकी डिलीट ही कर देना ठीक है। बिना काम का यहाँ पे आपको प्लगइन्स वाले सेक्शन में आपको ज़्यादा उल्टा पुल्टा प्लगइन डालना नहीं है। अब यहाँ पे अपीयरेंस पे चलते हैं एंड then themes पे चलते हैं। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाला थीम अप्लाइड है। थीम क्या होता है? थीम एक तरीके का वेबसाइट का डिजाइन होता है। जैसे आपको मैं दिखा देता हूँ, ये 2020 बोल के एक थीम है, एक्टिवेट करता हूँ, ठीक है। तो एक तरीके का डिजाइन है। अब अब आप देखिए new theme activated visit site, तो इस पर मैं क्लिक करके आपको साइट विजिट करवाता हूँ। ये एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो देखिए हमारा जो वेबसाइट है वो, वो कुछ इस तरीके से बन गया, ठीक है। तो ये थोड़ा सा स्टाइल चेंज हो गया। अब अब अगर आप देखोगे 21, ये वाला को मैं एक बार एक्टिवेट करके दिखाता हूँ आपको। ओके, तो यहाँ पे देखिए ये इसका भी डिज़ाइन कुछ चेंज हो गया ऐसे। तो आप, अब आप ये मत सोचिए कि हमारे पास ओनली ये तीन थीम्स ही है, ठीक है, क्योंकि ये तीन थीम्स बहुत ही बेकार है और जो थीम आपका एक्टिव रहेगा ना वो उसको आप डिलीट नहीं कर सकते हो, बट बाकी थीम्स को हम लोग डिलीट कर सकते हैं। तो सिंपली डिलीट करेंगे ऐसे करके, जैसे मैं कर रहा हूँ अच्छा से आप देखिए थीम डिटेल्स पे क्लिक करना है एंड then यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन है एंड then यहाँ पे ओके आपको क्लिक करके डिलीट कर देना है। तो ये एक थीम तो आप डिलीट नहीं कर सकते जब तक आप दूसरा थीम नहीं एक्टिवेट कर लेते। तो यहाँ पे थीम्स पे हम लोग ऐड न्यू पे अगर क्लिक करेंगे तो हम लोग को काफी सारे थीम्स देखने को मिलेंगे, बट ये सब फ्री थीम्स हैं। इन सब थीम्स को यूज करके आप कभी भी एक अच्छा वेबसाइट नहीं बना सकते, चाहे आप कुछ भी कर लो। ये सब वेबसाइट देखने ही अच्छा लगेगा ये सब थीम, बट हम लोग कस्टमाइज नहीं कर सकते क्योंकि ये सब है फ्री थीम, ठीक है। और फ्री, ध्यान रखिएगा, फ्री थीम में आप कभी भी एक प्रोफेशनल वेबसाइट नहीं बना सकते हो। अब, अब सवाल ये उठता है कि अब आपको जो प्रोफेशनल थीम्स होते हैं वो कहाँ से मिलते हैं, तो मैं आपको वो भी बता देता हूँ। चलिए देखिए, थीम फॉरेस्ट नाम का एक वेबसाइट है, ठीक है। यहाँ पे आपको वर्डप्रेस थीम्स, देखिए एक मिनट, देखिए यहाँ पे वर्डप्रेस का ऑप्शन है। अब आप यहाँ पे बहुत तरीके के चीज़ों को ढूंढ सकते हो। मान लेते हैं हम लोग को ecommerce website बनाना है वर्डप्रेस में, तो ecommerce कोई थीम हम लोग ढूंढते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो आप देख सकते हो काफी सारे हमें थीम देखने को मिलते हैं जो कि बहुत प्राइस में आते हैं, twenty three dollar, fifty nine dollar, ये सब इतना प्राइस में आता है। बट don't worry, मैं आपको बताऊंगा कि आप इंडिया में बैठ के किस तरीके से आसानी से इन सब चीजों में इतना खर्चा नहीं करके आराम से बहुत ही कम पैसों में आ, एक अच्छा और एक प्रोफेशनल वेबसाइट बना सकते हो। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे मैं आपको एक थीम सर्च करके दिखाता हूँ। चलिए, वुडमार्ट नाम का, ओके, इसको सर्च करते हैं और ये देखिए ये थीम है हमारे पास। तो ये थीम को अगर मैं ओपन करता हूँ तो आप देख सकते हो इस थीम का जो प्राइस है वो 59 डॉलर का है, ठीक है जी। 59 डॉलर में हम लोग ये थीम खरीदेंगे तो नहीं, क्योंकि आ, मैं जानता हूँ आप लोग पैसा बचाने के लिए आ, सोच रहे होंगे। तो 59 डॉलर में अगर आपको प्रोफेशनली या फिर आप कह सकते हो कि आ, पूरी तरीके से एकदम मतलब आपका बजट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, 59 डॉलर तो आपके बजट में ही आता है, तो आप सिंपली इसको ऐड टू कार्ट करके अपना खरीद के निकाल लो। ओके, आपको फाइन में डाउनलोड करने को मिल जाएगा। बट ये अगर आपके पास 59 डॉलर्स रुपीज नहीं है तो आप क्या कीजिए, आपको आ, मैं यहाँ पे आप बताने वाला हूँ कि आप थीम कहाँ से और कैसे परचेस करोगे। यही वुडमार्ट मल्टीपर्पज wordpress theme को कैसे परचेस कैसे परचेस करोगे आसानी से कम पैसों में, वो अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो चलिए गाइस, थीम हमने परचेस कर लिया है। मैं अपीयरेंस में फिर से एक बार थीम्स के ऑप्शन पे जाऊंगा तो यहाँ पे जैसे कि आपको पता है एक ही थीम है, ठीक है। हम लोग सिंपली ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे एंड जो थीम हमने हमने परचेज किया था, जो हमारा डाउनलोडेड है, ऑलरेडी डाउनलोड है हमारे पास, तो उस थीम को क्या करेंगे, यहाँ पे अपलोड थीम का ऑप्शन है, जहाँ से हम लोग अपना जो मैनुअल थीम अपना जो परचेज करते हैं कहीं बाहर से, वो हम लोग वर्डप्रेस में अपने इस वेबसाइट में डाल सकते हैं। तो चूज फाइल पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे वुडमार्ट का जो मेरा थीम है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो इसको क्या करेंगे, ये जिप फाइल में आपको मिलता है, जैसे कि आपको पता है। तो जिप फाइल वाला वुडमार्ट आपको यहाँ पे हम लोग यहाँ पे डाल के इंस्टॉल now पे क्लिक कर लेते हैं। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से हमें शो हो रहा है, installing theme from uploaded file Woodmart zip. पहले ये क्या हुआ, अनपैक किया पैकेज को, उसके बाद ये ऑटोमेटिकली इंस्टॉल किया थीम को एंड थीम इंस्टॉल हो गया सक्सेसफुली। अब यहाँ पे हम लोग लाइव प्रीव्यू का ऑप्शन है, एक्टिवेट का ऑप्शन है या गो टू थीम पेज का ऑप्शन है। हम लोग सिंपली क्या करेंगे, इस थीम को कर लेंगे एक्टिवेट। तो गाइज यहाँ पे जैसे हम लोग एक्टिवेट करेंगे, हमें वुडमार्ट का ऑफिशियल स्टेटमेंट आएगा, thank you for choosing this theme, congratulations you have successfully installed our theme. अब आपको शक होगा कि क्या ये थीम आपका एक्टिवेटेड है, मतलब प्रीमियम थीम है या फिर फ्री वाला ही थीम है जो हमने आपको बता दिया। तो आप सिंपली let start पे क्लिक करोगे। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो अब आपको प्रूफ देखने को मिलेगा, theme licence activation form, thank you for activation. यहाँ से आप लोग समझ सकते हो ये आपका पहला प्रूफ है कि आपका जो थीम है वो बिल्कुल प्रीमियम है एंड आप इस थीम में वो हर कुछ कर सकते हो जो लोग इतने 59 डॉलर देके परचेस करते हैं, ठीक है। ये आपका इतना कम पैसा में आपको मिल गया। अब आप देखिए यहाँ पे आपको एक और एक प्रूफ दिखाता हूँ, डीएक्टिवेट थीम। यहाँ पे अगर आप क्लिक करोगे तो आपका जो थीम अप्रूव्ड है, एक्टिवेटेड है, वो डीएक्टिवेटेड हो जाएगा। अगर आप फ्री थीम इंस्टॉल करते हैं तो आपको यहाँ पे एक्टिवेट थीम ऑप्शन आता है, ना कि डीएक्टिवेट थीम। तो यार ज्यादा प्रूफ लेने की दरकार नहीं है, ये तो आपको आगे आगे पता चल ही जाएगा। नेक्स्ट स्टेप की ओर आगे बढ़ते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें एक चाइल्ड थीम बोल के इंस्टॉल करना पड़ता है। ये ज्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप सिंपली इंस्टॉल चाइल्ड थीम पे क्लिक करोगे तो आपका ये चाइल्ड थीम इंस्टॉल हो जाएगा, मतलब इस थीम का बच्चा। ओके, नेक्स्ट स्टेप पे जाते हैं। ओके, तो हमारे पास दो ऑप्शन है पेज बिल्डर का। अगर आपको डब्ल्यू पी बेकरी या एलिमेंटर के बारे में, दोनों के बारे में नहीं पता कि क्या होता है, कैसे इसमें डिजाइन कर पाएंगे, तो यार मैं आपको चूज करवाऊंगा एलिमेंटर। ओके, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको थोड़ा सा एलिमेंटर में ही बताऊंगा और एलिमेंटर इजी होता है और एलिमेंटर आपको प्रो वर्जन खरीदने को भी मिल जाएगा सेम प्रोसेस में, उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जैसे कि मैंने आपको थीम में दिया था, ठीक है।
हेलो, तो यहाँ पे आप लोग सिंपली एलिमेंटर को चूज़ करोगे एंड नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करोगे। देखो थोड़ा सा खर्चा होगा इस वेबसाइट को बनाने में, एक हज़ार रुपीज़ तक का तो आपके पास बजट होना ही चाहिए, अदरवाइज़ आप लोग अपना वेबसाइट बना के अपना बिजनेस या फिर अपना काम स्टार्ट नहीं कर पाओगे। तो एक हज़ार से लेके पंद्रह सौ तक का अगर आप बजट रखोगे तो मैं आपका पंद्रह सौ रुपये में ही काम करवा दूंगा। और अगर आप कहीं और जगह से बनाते हो तो यही सब वेबसाइट आपको पाँच पाँच हज़ार, दस दस हज़ार, बीस बीस हज़ार तक आपको पैसा खर्च करने पड़ते हैं, जो कि मैं आपको ओनली पंद्रह सौ रुपये में बना के दे रहा हूँ, बनवा के दे रहा हूँ, ठीक है। बनाना आपको है, सिखा मैं रहा हूँ। ओके, यहाँ पे कुछ प्लगइन्स को हमें इंस्टॉल करना है एक एक करके, एक एक करके करने की कोई दरकार नहीं। सिंपली हम लोग इंस्टॉल एंड एक्टिवेट ऑल पे क्लिक करते हैं और ये धीरे धीरे शुरू हो जाएगा। जैसे कि ये सब प्लगइन्स है, ये सब प्लगइन्स अगर हम लोग इंस्टॉल करेंगे तो हमारे पास और भी कई सारे फीचर्स आएंगे जो हम लोग आगे जाके यूज़ करेंगे अपने वेबसाइट को बनाने में, मेंटेन करने में, मैनेज करने में, या फिर आप कह सकते हो हर कुछ करने में, ठीक है। तो ये सब थीम्स का ज़रूरत, सॉरी ये सब प्लगइन्स एक्स्ट्रा फीचर्स का ज़रूरत है, है हमें। तो ये सब एक एक करके हो जाएगा, हो जाने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो थी, थीम्स का जितना भी रिक्वायर्ड प्लगइन्स था, जो कि इस थीम बेसिकली ये वुडमार्ट थीम को चाहिए था, ये सब प्लगइन्स ये सब इंस्टॉल हो चुका है प्लस एक्टिवेट हो चुका है। अब हम लोग सिंपली नेक्स्ट स्टेप की ओर आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पे डमी कंटेंट इंपोर्टर हमें देखने को मिल रहा है, तो मैं आपको ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है मैं आपको बताऊंगा। इसके पहले मैं आपको वेबसाइट रिफ्रेश करके बताता हूँ जो हम लोगों ने अपने थीम को इंस्टॉल करने के बाद किया। तो आप देख सकते हो बिल्कुल आपको एक प्रोफेशनल वेबसाइट देखने को मिल रहा है यहाँ पे, बट उतना भी प्रोफेशनल नहीं, क्योंकि ये जो वेबसाइट है इसमें हम लोगों ने बस अपना थीम चढ़ा दिया है और इसको एक प्रोफेशनल लुकिंग टेक्स्ट कह सकते हो या आप कह सकते हो कि डिज़ाइन कह सकते हो, ये एक प्रोफेशनल लुकिंग डिज़ाइन या टेक्स्ट हम लोगों ने करवा दिया, ठीक है, थीम इंस्टॉल करके। अब हमें डिज़ाइन खुद से करना है, ऐसा नहीं कि कोई आपको करके देगा। अगर कोई करके देता है तो आपको कैसा लगेगा, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि करके कैसे देगा। तो ये बेसिकली थीम इंस्टॉल हो चुका है। तो यहाँ पे अभी हम लोग आराम से एक काम करते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे इस थीम का सबसे अच्छा काम यही है। अगर इस थीम को आप थ्री हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ में परचेस कर रहे हो ना, तो आपको फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि इस अकेले ये थीम ही आपको काफ़ी सारे टाइप के वेबसाइट बना के देंगे। जैसे कि स्कूल हो गया, ठीक है, real estate, decoration, retail, books का वेबसाइट, मार्केट प्लेस का वेबसाइट, फैशन का वेबसाइट, ठीक है, ऐसे ग्रॉसरी का वेबसाइट, लॉन्जरी का वेबसाइट, ग्लासेस का वेबसाइट, ऐसे काफ़ी सारे आपको बना के देगा ये सेम थीम। तो इस थीम को आप लोग कहीं पे भी किसी भी तरह का वेबसाइट बनाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी सारे हमें चीज़ें देखने को मिल रहा है, काफ़ी टाइप की चीज़ें हमें देखने को मिल रहा है यहाँ पे। ओके, तो हम लोगों ने क्या डिसाइड किया था कि हम लोग आज आपको एक grocery website बना के दिखाएंगे और grocery website को हम लोग यहाँ पे आ, क्या करेंगे, डिज़ाइन करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग सर्च करते हैं, यहाँ पे ये है grocery website. इसमें मैं पहले ना लाइव प्रीव्यू करके दिखाता हूँ। तो ये बेसिकली एक दूसरा वेबसाइट है, इनका प्री, प्रीमेड वेबसाइट है जो आप अभी लाइव प्रीव्यू में देख रहे हो, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपका भी वेबसाइट बिल्कुल बहुत ही अच्छा लगेगा, बहुत ही प्रोफेशनल लगेगा, ठीक है। बिल्कुल कुछ इस तरीके से हम लोग अपने वेबसाइट को डिज़ाइन कर सकेंगे, ठीक है। जहाँ पे हमारे प्रोडक्ट्स जो होंगे वो कुछ इस तरीके से दिखेगा, ठीक है। तो ऐसे करके बेसिकली हमारा वेबसाइट सिंपल स्वीट और एक बहुत ही अच्छा वेबसाइट बनाएंगे। अब आप सोच रहे हो कि ये जो डॉलर में दिख रहा है 115 डॉलर, अगर आप अपना स्टार्ट कर रहे हो काम तो ये डॉलर में नहीं रुपीज़ में दिखना चाहिए। तो मैं आपको सब कुछ बताऊंगा, don't worry. अगर मैं कुछ छूट भी जाता हूं तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं छोटा-छोटा वीडियो अपने इस चैनल पर अपलोड कर दूंगा, don't worry. Actually क्या आपको पता है, इस चैनल पे नहीं लेकिन Ronit Shill 2.0 ये भी एक यूट्यूब चैनल है, आप सर्च कीजिए या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में इस चैनल का लिंक मिल जाएगा, उस पर भी स-, उस पर सब्सक्राइब कीजिए। और जो भी आपको सीखना है, जानना है, कभी भी किसी भी तरह का डाउट है आप नीचे कमेंट कर दीजिएगा, मैं छोटा-छोटा वीडियो आपके लिए बना के दूंगा। ओके, तो आप देख सकते हो कुछ बहुत ही अच्छा वेबसाइट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है और ये जो हमारा वेबसाइट है वो कुछ इस तरीके से देखने को मिल रहा है, ठीक है। फिर से एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ, चलिए, और कुछ इस तरीके से देखने को मिल रहा है, बिल्कुल ही ब्लैंक। तो यहाँ पे हमें कुछ अपना इस तरीके का वेबसाइट चाहिए, तो हम लोग बिल्कुल ऐसा ही वेबसाइट बनाएंगे, don't worry, easily बनाएंगे। और जैसे कि बहुत तरीके के वेबसाइट हैं, ठीक है, आप देख सकते हो। अगर आपको लॉन्जरी का वेबसाइट या लॉन्जरी का कोई ब्रांड है आपका, या फिर आप अपना किसी भी तरह का बिजनेस शुरू करना चाहते हो, तो इस तरीके के निश वेबसाइट्स भी यहाँ पे बन जाएंगे, ठीक है। आप आराम से ऐसे भी वेबसाइट्स बना सकते हो इसी थीम के माध्यम से। उसके बाद मैं आपको एग्जाम्पल के लिए और भी कुछ दिखाना चाहूँगा, जैसे कि लॉयर। मान लीजिए आप कोई लॉयर को जानते हो या फिर आप खुद ही लॉयर हो या आप किसी लॉयर के लिए वेबसाइट बनाना चाहते हो, मतलब आप चाहते हो कि उस लॉयर का सिर्फ बिजनेस, बिजनेस कार्ड होना काफ़ी नहीं है, बाकी उस लॉयर का एक वेबसाइट भी होना पड़ेगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने वेबसाइट को बना सकते हो। कुछ इस तरीके से इस आदमी के, इस बुढ़े के अलावा आप अपना भी या फिर जो भी आपका लॉयर रिलेटेड आदमी का आप बना रहे हो उसका भी फ़ोटो डाल सकते हो। तो ये सब हम लोग हर एक चीज़ें, हर एक टाइप का वेबसाइट बनाना सीखेंगे, इसी थीम में सीखेंगे, don't worry, और इसी चैनल पे सीखेंगे धीरे धीरे। अभी फ़िलहाल हम लोग ग्रॉसरी वाला सीखते हैं।
ठीक है, तो सिंपली हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हमें इंपोर्ट करने का ऑप्शन आता है, तो इसको चलिए कर लेते हैं इंपोर्ट। और ये थोड़ा सा टाइम लगाएगा तो मैं थोड़ा घूम के आता हूँ, तब तक आप लोग टाइम पास कर लीजिए। ओह नो, अरे ये मतलब क्या प्रॉब्लम है साला। ओके गाइस, सो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो थीम है वो इंस्टॉल हो चुका है और आप यहाँ पे एक मैसेज <clears throat> मैसेज भी देख सकते हो, dummy content has been successfully imported. देखो एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा, जो लोग जो लोगों का थीम इंस्टॉल नहीं हुआ है, सॉरी मतलब डेमो डेमो कंटेंट जो है वो इंपोर्ट नहीं हुआ है, अगर उनको कोई एजेक्स एरर करके कुछ आ रहा है तो आपको एक नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक मिल जाएगा। मैं उस उस जगह पे आपको बता दिया हूँ कि कैसे वो प्रॉब्लम सॉल्व करना है एंड फाइनली डेमो इंपोर्ट आपको किस तरीके से कंप्लीट करना है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग अपने वेबसाइट का खुलने का थोड़ा सा इंतज़ार कर रहे हैं क्योंकि एक बार डेमो कंटेंट इंपोर्ट हो जाने के बाद थोड़ा सा स्लो होता है आपका वेबसाइट, तो एक बार ओपन हो जाएगा उसके बाद ये ज़्यादा देर स्लो नहीं रहता है। ठीक है, तो ये सब सारे डेमो कंटेंट्स थे जो आप यहाँ पे देख सकते हो। इवन अगर आपका कोई वॉच का ब्रांड है तो भी आप अपने वॉच के ब्रांड का एक वेबसाइट बना सकते हो, या वॉच रिलेटेड कोई भी दुकान, कोई भी शॉप, कोई भी बिजनेस हो तो आप उस रिलेटेड भी अपना ओपन कर सकते हो वेबसाइट, अपना पर्सनल वेबसाइट। ठीक है, <clears throat> ओके, अब आप देखिए हमारा जो वेबसाइट है, आप देख सकते हो वेबसाइट का लिंक है W P files dot in. यहाँ पे भले ही वुडमार्ट शो हो रहा है, don't worry, ये सब हम लोग कंप्लीट सीखेंगे कि किस तरीके से क्या करना है। तो आप देख सकते हो हमारे इस वेबसाइट में डेमो इंपोर्ट हो चुका है और कुछ इस तरीके का हमारा वेबसाइट आपको देखने को मिलेगा। अब आप बोलोगे कि देखो भैया ऐसा है कि ये सब प्रोडक्ट हम लोग नहीं बेचते हैं, हम लोग अपना कोई प्रोडक्ट बेचते हैं। तो don't worry, मैं आपको सब कुछ एक एक करके दिखाऊंगा कैसे क्या करना है, कैसे डिज़ाइन आपको करना है, ठीक है। तो इतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। फिलहाल ये हमारा वेबसाइट है जो डेमो कंटेंट इंपोर्ट होने के बाद कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो आपको बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपका ये वेबसाइट है, यहाँ पे आपका हेडिंग दिखेगा, मतलब जैसे कि मेरे केस में W P files dot in या फिर ऐसा कुछ दिखेगा, मेरा वेबसाइट का नाम दिखेगा बेसिकली। यहाँ पे आपको अपना वेबसाइट का मेनू दिखेगा जो आप बनाओगे, ठीक है, ऑलराइट। और यहाँ पे आपको स्लाइड्स आप बना सकते हो, अपने प्रोडक्ट्स का स्लाइड्स बना सकते हो, ठीक है, जहाँ पे लोग रीड मोर या फिर इसको चेंज करेंगे, यहाँ पे शॉप नाउ डाल देंगे, ठीक है। तो लोग क्या होगा, ये सब चेंज होगा एक एक करके, तो शॉप नाउ पे क्लिक करके ये सब एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट आपको रखना है एंड ये सब लोग बाई कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा दिख रहा है बेस्ट क्वालिटी ऑनलाइन पेमेंट या फास्ट डिलीवरी, ये सब थोड़ा सा हमारे वेबसाइट का, हमारे बिजनेस का कुछ मेन फीचर्स हम लोग यहाँ पे डाल सकते हैं। आप लोग चाहो तो इस सेक्शन को डिलीट भी कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमें कुछ प्रोडक्ट्स डाल देंगे जो कि एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट्स होगा, जो कि डिस्काउंटेड प्रोडक्ट्स होगा, ठीक है, जहाँ पे न्यू फीचर्ड या टॉप सेलर्स की तरफ से लोग अपने इन अपने हमारे जो प्रोडक्ट्स होंगे उनको फ़िल्टर कर सकेंगे। यहाँ पे कुछ बैनर्स डाल देंगे जो कि बहुत ही अच्छा आपका वेबसाइट का लुक देगा और ये बैनर्स में हम लोग अपने एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट्स को ही रखेंगे, जैसे कि लोग सिंपली बाय now पे क्लिक करके उन प्रोडक्ट्स को परचेज कर सके। और यहाँ पे सिंपली कुछ जनरल प्रोडक्ट्स हम लोग रख देंगे न्यू न्यू ऑफर्स की तरफ से, या फिर आप मान लीजिए जो भी वेबसाइट में नया आ, मतलब ऐड करोगे प्रोडक्ट्स वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है, वो सब हम लोग देखेंगे। यहाँ पे पॉपुलर कैटेगरी, जैसे आप मान लीजिए टॉय बेचते हो या फिर कुछ भी बेचते हो, तो उन उन हिसाब से हम लोग यहाँ पे इमेज प्लस कैटेगरी नेम हम लोग अलग अलग डाल देंगे, ठीक है। हमारे केस में ग्रॉसरी है, don't worry, वो भी हम लोग कर लेंगे। ओके, तो कैसे होगा ये सब अभी हम लोग देखते हैं। और यहाँ तक तो हमारा काम ख़त्म हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप पेजेस पे चलोगे तो यहाँ पे पेजेस भी आपको काफ़ी सारे पेजेस देखने को मिलेगा, जैसे कि my account, ये सब पेजेस ना ऑटोमेटिकली बन जाता है, तो हमें ज़्यादा ध्यान नहीं देना पड़ता है, ये सब बाद में हम लोग देख लेंगे थोड़ा थोड़ा। अब एक चीज़ मैं आपको और एक बार दिखाना चाहूँगा, आप सिंपली फिर से वुडमार्ट पे आना, ठीक है। वुडमार्ट पे आने के बाद थीम लाइसेंस पे आपको जाना है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था थीम ऑलरेडी एक्टिवेटेड है, तो आप देखिए यहाँ पे भी दिख रहा है एक्टिवेटेड है थीम। तो don't worry, आप हर एक काम कर सकते हो इस वेबसाइट में, जो कि प्रोफेशनल लोग प्रोफेशनल तरीके से अगर थीम को परचेस करते हैं फिफ्टी नाइन डॉलर में, और वो लोग भी वही काम कर पाएंगे जो आप कर पाओगे। अब यहाँ पे एक डॉक्स का ऑप्शन है, ठीक है, जो कि इंपॉर्टेंट है, तो इसको ओपन करके एक साइड में रखिएगा।
इसमें हमें हर एक चीज़ देखने को मिलेगा, कैसे इंस्टॉल अपडेट किया जाता है थीम को, या फिर थीम का कॉन्फ़िगरेशन क्या है, हेडर कैसे बनाना है, शॉप कैसे बनाना है, पोस्ट टाइप या वो कॉमर्स लेआउट, ये सब सब चीज़ें हमें वन बाई वन दिया गया है। ओके, अगर आप इन चीज़ों को फॉलो करोगे ना तो आपका ऑटोमेटिक सब कुछ हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इंस्टॉलेशन एंड अपडेट, इंस्टॉल हमने कर लिया था, चाइल्ड थीम हमने कर लिया था, अपडेट करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी अपडेटेड है थीम, फिर भी एक बार चेक कर लेंगे अपडेट कैसे करना है, वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। एक मिनट, अपडेट ऑलरेडी हो जाएगा, ठीक है। अगर आपका एक्टिवेटेड है थीम तो वो अपडेट हो जाएगा, अगर नहीं है तो फिर मैनुअली करना पड़ेगा। अपडेट के लिए टेंशन नहीं है। ऑटोमेटिक पैचर, ओके ये क्या चीज़ है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हो, wood sorry WordPress dashboard Woodmart patcher. तो चलिए चल के देखते हैं क्या है। यहाँ पे पैचर पे क्लिक करते हैं। ओके, ये पैचर में आपको क्या बेसिकली दिखेगा कि आपका अभी वेबसाइट में प्रॉब्लम क्या है। तो यहाँ पे दिख रहा है फिक्स्ड, मतलब ऑलरेडी फिक्स्ड हो चुका है। विजेट लेयर्ड नेविगेशन बग एक आया था जो कि फिक्स्ड हो चुका है। तो यहाँ पे अप्लाई करके ओके पे क्लिक कर देते हैं और देखते हैं कि फिक्स हुआ है या नहीं हुआ है। तो patch has been successfully applied और ये फिक्स हो चुका है। तो इसको रिफ्रेश करके देखते हैं एंड रिफ्रेश करने के बाद ये जो एरर आया था हमें वो अप्लाई हो चुका है और हमारा काम बन गया है। ये एक बहुत ही अच्छा सा फंक्शन दिया गया है। आप जब भी वुडमार्ट पैचर पे क्लिक करके हमेशा रोज़ रोज़ देख लेना कि आपका वेबसाइट में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। वेबसाइट में अगर कुछ प्रॉब्लम है तो आपको पता चल जाएगा। अब हेडर बिल्डर पे भी आप लोग जा सकते हो, जैसे कि ये डिफ़ॉल्ट हेडर लेआउट है, आप अपना भी कुछ बना सकते हो, बट मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा। आप सिंपली हेडिंग हेडर सेटिंग पे जाइए, यहाँ पे टॉप बार, मेन हेडर, मतलब बेसिकली ये आपको दिख रहा है ये चीज़, ये आप देख सकते हो। यहाँ पे टॉप बार में कुछ मेनू दिया गया है। ओके, इसको एक काम करते हैं, इसको ज़्यादा हम लोग हार्ड नहीं बनाते हैं, डोंट वरी, हम लोग एक एक करके सब कुछ करेंगे, ठीक है। um, ओके, तो अब हम क्या करेंगे, अब आप देखिए, ठीक है, जैसे कि ये हमारा वेबसाइट एक डेमो इंपोर्ट के थ्रू हुआ है। तो सबसे पहले एक काम करेंगे, मान लेते हैं कोई भी एक प्रोडक्ट को विजिट करते हैं। ओके, चलिए ये वो प्रोडक्ट है जो हमने विजिट किया। तो कुछ इस तरीके का आपका प्रोडक्ट दिखेगा। प्रोडक्ट इमेज आप डिफरेंट डिफरेंट देख सकते हो, बट आपको एक ही प्रोडक्ट का इमेज देना है। वो कैसे देना है वो भी हम लोग बताएंगे, don't worry. तो यहाँ पे थोड़ा शॉर्ट डिस्क्रिप्शन है, कलर, ब्रांड, ये सब आप लोग लिख सकते हो, या फिर देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है कौन सा ब्रांड है, कौन सा कलर में आता है। ऐड टू कार्ट अगर कोई सिंपली करेगा, ठीक है, तो मैं आपको एक बार ना परचेस करके दिखाता हूँ कितना आसानी से लोग परचेस कर सकते हैं। ऐड टू कार्ट करने के बाद मान लीजिए व्यू कार्ट कर सकते हैं या चेकआउट कर सकते हैं। व्यू कार्ट से ही मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। तो मान लीजिए ये आपने ऐड टू कार्ट करके रखा, ठीक है, और आपको एक प्रोडक्ट चाहिए, चलिए दो ही कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अपडेट कार्ट पे क्लिक करते हैं फिर से। तो यहाँ पे हमारा प्राइस इतना हो गया। Coupon Code अगर है तो ठीक है, अदरवाइज़ अगर आप कोई उल्टा पुल्टा Coupon Code कोई अप्लाई करेगा तो कुछ इस तरीके से दिखेगा एंड उसको डिस्काउंट नहीं मिलेगा। Coupon Code कैसे बनाना है, कैसे लोगों को ऑफर देना है, वो भी हम लोग बताएंगे, don't worry. Proceed to checkout पे हम लोग फटक से क्लिक करते हैं। उसके बाद क्या होगा, लोग अपने नेम, कंट्री वगैरह ये सब डालेंगे। यहाँ पे किसी भी तरह का पेमेंट मेथड नहीं है, ना तो कैश ऑन डिलीवरी है, ना तो ऑनलाइन पेमेंट का ऑप्शन है, इसलिए हम लोग प्लेस ऑर्डर नहीं कर सकते हैं। बट don't worry, ये चीज़ आप लोग को मैं खुद आगे दिखाऊंगा। ओके, तो यहाँ पे अब आपको मैं जैसे कि बोला था ये सब चीज़ें आपको फॉलो करना है। तो ये वाला कंप्लीट है, पैचर तक कंप्लीट है। अब थीम कॉन्फ़िगरेशन में theme setting panel, create mega menu, ये सब आपको एक एक करके देखने को मिलेगा, जो कि आपको फॉलो अप करना है। अगर आप एक एक करके फॉलो अप करोगे तो ही आपका काम बनेगा। बट यहाँ पे मैं इसको कट कर देता हूँ और मैं थोड़ा सा अपने तरीके से बताता हूँ इसको। ओके, अब सबसे पहले क्या करेंगे, हम लोग जाएंगे प्लगइन्स पे, इंस्टॉल्ड प्लगइन्स पे जाएंगे, जो हमारे प्लगइन्स इंस्टॉल्ड हैं उन पे। अब वू कॉमर्स आपको देखने को मिल रहा है, ये सबसे मेन प्लगइन है, इस पे सेटिंग पे क्लिक करेंगे। ओके, तो यहाँ पे देखिए हमें कंट्री देखने को मिल रहा है यूनाइटेड स्टेट्स। तो यहाँ पे हम लोग अपना कंट्री डालेंगे ताकि ताकि आप खुद समझ जाओगे। चलिए इंडिया, और आप अपने हिसाब से जो भी स्टेट है वो आप लोग डाल सकते हो। एड्रेस लाइन वगैरह कुछ ज़्यादा नहीं डालना है, ठीक है। ये एक जनरल सेटअप है, ज़्यादा कुछ है नहीं, ये सब आपको ज़्यादा कुछ नहीं डालना है। Ship to all countries, sorry sell to all countries, क्या हर कंट्री के लोग आपके वेबसाइट में परचेस कर सकते हैं? अगर हाँ तो ठीक, otherwise sell to specific countries या फिर sell to all countries except for, मतलब अगर आप कोई और मतलब कोई अफगानिस्तान को आप बात देना चाहते हो, बाकी आप हर कंट्री को सेल करोगे तो आप कुछ इस तरीके का ऑप्शन चूज़ कर सकते हो। या फिर सेल टू स्पेसिफिक कंट्रीज़, जैसे कि स्पेसिफिक कंट्रीज़ में क्या हो गया, मतलब मान लीजिए आप सिर्फ इंडिया में बेचना चाहते हो तो यही है आपका स्पेसिफिक कंट्री, that's it. अब shipping location, ship to all countries you sell या फिर ship to all countries, ship to specific countries only. तो बिल्कुल हम लोग रिस्क बिल्कुल नहीं लेंगे।
अपने वेबसाइट को थोड़ा सा प्रोफेशनल रखेंगे। इंडिया का है तो भैया इंडिया का है, जैसे फ्लिपकार्ट करता है, ठीक है। डिफ़ॉल्ट कस्टमर लोकेशन, कस्टमर का लोकेशन किस तरीके का होना चाहिए, shop country, region, geo locate, कहीं से भी हो कोई दिक्कत नहीं है। No location by default, okay. Tax हमें इनेबल नहीं करना है, कस्टमर को सीधा सीधी हम लोग टैक्स तो नहीं डाल सकते, वो हमारे प्रोडक्ट्स, वो हमारे सर्विसेज में हम लोग टैक्स वगैरह डालेंगे, जब होगा वो तब होगा। अब देखिए यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको देखना चाहिए, करेंसी ऑप्शन जो मैं आपको दिखा रहा था डॉलर में पैसा दिख रहा है, वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। तो यहाँ से चलिए देख लेते हैं, इंडियन रुपी सिलेक्ट कर लेते हैं और करेंसी पोजीशन लेफ्ट में ठीक है, सेव चेंजेस पे क्लिक कर लेते हैं। तो अब आपको मैं अपना वेबसाइट दिखा देता हूँ फटाक से, या फिर व्यू स्टोर पे जाके दिखा देता हूँ डायरेक्ट। ओके, तो हमारा देखिए ये जो प्रोडक्ट है इन सब में रुपीस का साइन लग गया है, यानी कि अब डॉलर से रुपीस में चेंज हो चुका है। तो देख लेते हैं, जैसे कि हाँ चलिए ये वाला प्रोडक्ट मैं देख लेता हूँ एक बार। तो देखिए 89 रुपीज़ में ये शो हो रहा है, 89 डॉलर का ये प्राइस दिया हुआ था बट 89 में शो हो रहा है। तो अब आप लोग या हम लोग अपने हिसाब से पैसे, इंडियन पैसे के हिसाब से डालेंगे अपना जो प्रोडक्ट्स है वो, ठीक है जी। तो ये हो गया किस तरीके से प्रोडक्ट डालना है अपना, वो भी आप लोग देखोगे, अभी धीरे धीरे देखते जाइए, जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे वैसे देखते जाइए। ये इंडियन रुपीज़ में चेंज हो चुका है। और राइट, तो यहाँ पे हमारा जो वू कॉमर्स का सेटिंग था जनरल के लिए वो कंप्लीट हो चुका है। अब प्रोडक्ट्स पे हम लोग चलते हैं, इसको हम लोग डिसमिस करते हैं। ओके, तो इसको हम लोग छेड़ेंगे नहीं अभी, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे रहने दीजिए। ये सब ये सब भी आप लोग यहाँ पे रहने दीजिए। अब एक चीज़ ध्यान देने वाली बात है कि आप लोग चाहते हो आप, आप जो भी प्रोडक्ट ऐड करोगे कस्टमर उस पर रिव्यू दे सकेगा, जैसे कि यहाँ पे दिया है, ठीक है, एग्जाम्पल रिव्यू है, डेमो रिव्यू है ये बेसिकली। तो अगर आप लोग रिव्यू देना चाहते हो, मतलब आप चाहते हो कि उसमें रिव्यू आए प्रोडक्ट में, तो एनेबल करके रखिए, या फिर इसको डिसेबल भी आप लोग ऐसे करके कर सकते हो। तो कोई आपका प्रोडक्ट रिव्यू नहीं करेगा। सेव चेंजेस पे क्लिक करते हैं तो आप देखिए यहाँ पे हमारा जो प्रोडक्ट है उसमें रिव्यू का ऑप्शन नहीं। ओके, चलिए एक बार देख के देख लेते हैं, बंद तो हो जाना चाहिए। देखिए sorry comments are closed for this item. Okay, तो ऐसे करके रिव्यूज़ आप अपने वेबसाइट में बंद कर सकते हो। बाकी अगर आपको करना है एनेबल तो वेरीफाइड ओनर करना है, या फिर reviews can only be left by verified owners, ये सब आप लोग अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो। मैं यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक कर देता हूँ, जैसा था वैसा है। यहाँ पे देखिए डाउनलोडेबल प्रोडक्ट्स, अगर आप लोग कुछ डाउनलोडेबल डिजिटल प्रोडक्ट्स रखते हो तो आप लोगों का किस तरीके का ऑप्शन होना चाहिए, ये सब हम लोग अभी इसलिए डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि हम लोग एक ग्रॉसरी आइटम का प्रोडक्ट बना रहे हैं, ठीक है। तो इतना हम लोग नहीं जाएंगे इस चीज़ पे। शिपिंग में आप देख सकते हो जियोग्राफिक रीजन के हिसाब से शिप होता है। यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे लोकल जोन होता है, यूएस डोमेस्टिक जोन होता है, तो ये सब ना बाहर के देशों में होता है। हमारे पास ये सब उतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, हम लोग किसी भी तरह का शिपिंग जोन नहीं रखेंगे। शिपिंग जोन इसलिए भी नहीं रखेंगे क्योंकि लोग कंफ्यूज होगा इस चीज़ में। हम सिंपली शिपिंग जैसे एड्रेस डालेंगे लोग हमारे वेबसाइट में, इंडिया का ही वेब एड्रेस होगा। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इंडिया ही ओनली सिलेक्ट होगा, कोई और देश सिलेक्ट नहीं होगा। आपको दिखा देता हूँ कैसे। मान लेते हैं इसको ऐड टू कार्ट पे क्लिक करते हैं, ये ऐड टू कार्ट हो गया। अब इसको मान लेते हैं व्यू कार्ट पे क्लिक करते हैं, तो ये सब हमारे कार्ट में जो ऐड है वो वो है। प्रोसीड टू चेकआउट पे क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कंट्री रीजन ओनली इंडिया। अब हम लोग चेंज नहीं कर सकते इस चीज़ को, तो इंडिया के बाहर से कोई ऑर्डर करेगा नहीं, तो शिपिंग हम लोग का कोई प्रॉब्लम है नहीं। जैसे एड्रेस मिलेगा वहाँ पे आपको शिप करना है, ठीक है। तो यहाँ पे इंडिया छोड़ के और कुछ दिखेगा नहीं, तो यहाँ पे आप लोग समझ सकते हो। ऑलराइट, तो यहाँ पे ये चीज़ हो चुका है। पेमेंट का ऑप्शन है, पेमेंट के ऑप्शन में अब जैसे कि मैं आपको दिखा रहा था कि किसी भी तरह का पेमेंट ऑप्शन नहीं डाला गया है, इसलिए ये मैसेज आ रहा है और हम लोग प्लेस ऑर्डर भी नहीं कर सकते इस कारण इस कारण से। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, कैश ऑन डिलीवरी एनेबल कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र या फिर चेक पेमेंट्स। बट हम लोग आगे आपको बताएंगे किस तरीके से आप लोग ऑनलाइन पेमेंट का ऑप्शन, जो कि इंडिया में काफ़ी पॉपुलर है, यूपीआई या फिर डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, ये सब कार्ड के थ्रू या फिर ऑनलाइन यूपीआई स्कैन करके, ये सब करके भी आप लोग यहाँ पे डाल सकते हो। बट उसका अलग एक फंक्शन है, वो ऐसे नहीं होता है, तो हम लोग वो भी सीखेंगे। फिलहाल के लिए हम लोग कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन एनेबल कर देते हैं। यहाँ पे अगर आप चाहते हो कि सेटअप करना है, मतलब कैश ऑन डिलीवरी को आप लोगों को कस्टमाइज़ करना है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो कुछ इस तरीके से, ओके, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन है, इंस्ट्रक्शन है, एनेबल फॉर शिपिंग मेथड यहाँ पे मत करना इट हो, जैसे कि मैंने आपको बताया था। और अगर आपका कोई वर्चुअल चीज़ है जो डाउनलोडेबल प्रोडक्ट है या गिफ्ट कार्ड है, उसमें आप अगर सीओडी एक्सेप्ट करते हो तो ठीक है, अदरवाइज़ यहाँ पे डिसेबल करके सेव चेंजेस कर दीजिएगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ जैसे कि हम लोगों ने एनेबल कर दिया कैश ऑन डिलीवरी का सर्विस। ओके, आप देख सकते हो ये एनेबल है, चेक पेमेंट या डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र एनेबल नहीं है। तो इसको हम लोग रिफ्रेश करते हैं चेकआउट पेज में और देखिए, एक मिनट, कुछ तो गड़बड़ हुआ है। सेव चेंजेस पे क्लिक करके देखते हैं। ओके, हो सकता है ये कोई बग है, बट ओके, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हमें एक चीज़ करना पड़ेगा यार, मैनेज करते हैं। यहाँ पे देखिए एनी फ्लैट रेट मेथड या फिर फ्री शिपिंग रहेगा। अगर आप चाहते हो आपका वेबसाइट में फ्री शिपिंग रहेगा हमेशा के लिए, तो सेव चेंजेस पे क्लिक कर सकते हो। और इसको भी कर लीजिए फिलहाल एक्सेप्ट सीओडी ऑर्डर, आपको कोई वर्चुअल प्रोडक्ट बेचना तो है नहीं, तो इसको भी सेव कर लीजिए ताकि ये सब प्रॉब्लम ना हो। तो इस पेज को रिफ्रेश करते हैं, आप देखते हैं, देखिए यहाँ पे कैश ऑन डिलीवरी हमें शो अप कर रहा है और ये एक डिफ़ॉल्ट सर्विस है कैश ऑन डिलीवरी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हमने दूसरा कोई ऑन नहीं किया है। अब मान लेते हैं कि हम लोग डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र ऑन करते हैं, तो यहाँ पे अकाउंट नेम हम लोग डाल देंगे, ठीक है। For example H D F C bank, okay, account number चलिए अभी ऐसे ही डाल देते हैं। Account name, sorry account name में जो भी आपका अकाउंट अकाउंट नेम अगर मान के चलिए बिजनेस बिजनेस के रिलेटेड अकाउंट नेम है तो तो बहुत अच्छा, अदरवाइज़ आपको अपना पर्सनल अकाउंट नेम डालना होगा जो आपका अकाउंट होल्डर नेम कहा जाता है। बैंक नेम, जो भी बैंक है उसका बैंक नेम एंड ओके, ठीक है। तो चलिए ये सब हमने डाल दिया, IFSC code, bank name, account number और ये स्विफ्ट कोड वगैरह ये सब ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सेव चेंजेस पे क्लिक कर देंगे। और अगर आपको कुछ इंस्ट्रक्शन देना है पेमेंट हो जाने के बाद तो भी आप दे सकते हो। सेव चेंजेस पे क्लिक करते हैं, इनेबल बैंक ट्रांसफर आपको क्लिक करना है, enable bank transfer, save changes पे क्लिक करते हैं। ओके, तो इसको रिफ्रेश करते हैं। अब आप देखिएगा, देखिए एक तो कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन आ रहा है और एक डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र का ऑप्शन आ रहा है। तो make your payment directly into your bank account, please use your order ID as the payment reference. अब मैं आपको बताता हूँ ये ऑप्शन आपको क्यों नहीं चूज़ करना चाहिए। अगर आप ये ऑप्शन देते हो अपने कस्टमर को तो आपको हमेशा एक कस्टमर केयर रखना होगा, क्योंकि इस ऑप्शन में कोई ऑटोमेटिक तरीके से आप अपने बैंक में पैसे नहीं ले सकते हो। <clears throat> मतलब देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ऐसे नहीं कि बस बता रहा हूँ। तो ये सब मैंने जस्ट डाला ऐसे ही, ठीक है, ओके। <clears throat> तो यहाँ पे प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करते हैं, ठीक है, एड्रेस वगैरह डाल के प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो एड्रेस है वो मतलब जो हमारा ऑर्डर है वो ऑर्डर नंबर यहाँ पे शो हो रहा है, डेट शो हो रहा है, ईमेल आईडी शो हो रहा है, इतना रुपीज़ का ऑर्डर है और डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र का पेमेंट मेथड है। और हमें देखिए ये मतलब एज ए कस्टमर आप देख सकते हो कि एज ए कस्टमर कैसा दिख रहा है। Our bank details Annapurna stores SBI bank है, इस बैंक में आपको पैसा भेजना है, ये आईएफएससी कोड है। तो आप पैसा भेज के स्क्रीनशॉट ले के कस्टमर केयर को फ़ोन कीजिए और फ़ोन करने के बाद आपका ऑर्डर क्या होगा, अप्रूव्ड होगा, ठीक है। तो ये बहुत ही बेकार ऑप्शन है। पेमेंट मेथड में हम लोग इंस्टा मोजो ऐड करेंगे, जहाँ पे आप लोग डायरेक्ट अपने यूपीआई क्रेडिट कार्ड के थ्रू लोग आपको पेमेंट कर देगा एंड then वो आपका पेमेंट रिसीव भी हो जाएगा। तो ये सब बहुत ही लेंदी प्रोसेस है। फिलहाल के लिए कैश ऑन डिलीवरी आप रखिए, और अगर कैश ऑन डिलीवरी नहीं रखना चाहते हो तो इस वीडियो को तो आपको पूरा देखना ही पड़ेगा, प्लस हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो करना ही पड़ेगा क्योंकि काफ़ी चीज़ें हैं आपको सिखाने को। <clears throat> अब क्योंकि हमने एक ऑर्डर प्लेस कर ही दिया है तो मैं आपको दिखाता हूँ एज अ कस्टमर उस ऑर्डर को वो कैसे व्यू करेगा। डैशबोर्ड पे चलिए प्रोफाइल के ऑप्शन से, तो यहाँ पे हमें काफ़ी सारे अपना ऑप्शन देखने को मिलता है। जैसे यहाँ पे ऑर्डर का, my order का सेक्शन हमें देखने को मिलता है। तो यहाँ पे देखिए my order में हमें ये देखने को मिलता है ऑन होल्ड, ठीक है। एज अ कस्टमर मैं आपको दिखा रहा हूँ ये चीज़ ऑन होल्ड हमें देखने को मिलता है। क्यों देखने को मिलता है? क्योंकि अभी तक हम लोगों ने मतलब एज अ एडमिन एज अ वेबसाइट ओनर हम लोगों ने अभी तक इस ऑर्डर को फुलफिल नहीं किया है, कंफर्म नहीं किया है। जैसे कि आपको पता होगा अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट वाले भी कंफर्म करते हैं, उनका तुरंत कंफर्मेशन होता है, वो बात अलग है। लेकिन क्योंकि डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र हम लोगों ने किया है तो पहले तो आपका बैंक ट्रांसफ़र करना होगा कस्टमर को, एंड then आप लोग उसको देखोगे, उससे बात करोगे, अपना बैंक अकाउंट चेक करोगे, उसके बाद आप क्या करोगे, जैसे कि ये, ये ऑन होल्ड पे दिख रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ। फिर अगर आप एज अ वेबसाइट ओनर किस तरीके से आपको ऑर्डर देखने को मिलेगा, ओके। तो ई कॉमर्स के सेक्शन में, ऑर्डर्स के सेक्शन में आपको मैं दिखाता हूँ। ये राइट क्लिक करके दूसरा बना, मतलब मैं खोल लेता हूँ। तो आप देखिए यहाँ पे एक ऑर्डर देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से ई कॉमर्स में आके ऑर्डर सेक्शन में आके आपको अपना ऑर्डर्स देखने को मिलेगा कि कितना रुपीज़ का ऑर्डर है, किसका ऑर्डर है। यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो आपको सब कुछ देखने को मिलेगा कि कौन सा एड्रेस में, कौन सा नाम के साथ, कौन सा फ़ोन नंबर, कौन सा ईमेल आईडी, आप चाहो तो फ़ोन कर सकते हो इसको, क्या क्या प्रोडक्ट है, ठीक है। ये सब चीज़ बेसिकली कितना रुपीज़ का प्रोडक्ट है, ये सब बेसिकली आप लोग देख सकते हो। अब यहाँ पे आप प्रोसेसिंग पे अगर आप क्लिक कर दोगे ना, तो मतलब आप ऑर्डर कंफर्म कर रहे हो। तो फॉर एग्जांपल मैं प्रोसेसिंग पे क्लिक कर देता हूँ, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारा जो स्टेटस है वो प्रोसेसिंग पे शो हो रहा है। मान लीजिए मैं as a owner, as a company owner, मैं इस कस्टमर का जो ऑर्डर है वो प्रोसेसिंग में चला चुका हूँ, ठीक है, यानी कि मुझे अब ये ऑर्डर भेजना है। तो एज अ कस्टमर देखिए, एज अ कस्टमर को ये किस तरीके से दिखेगा, तो देखिए यहाँ पे जैसे कि ऑन होल्ड दिख रहा था, यहाँ पे आप प्रोसेसिंग शो हो रहा है। ओके, ये एक बहुत ही अच्छी बात है, प्रोसेसिंग शो हो रहा है। और अब क्या है, कस्टमर को पता चल गया कि हाँ उसका जो ऑर्डर है वो एक तरीके से प्रोसेस हो रहा है या फिर कंफर्म्ड हो चुका है। हम लोग यहाँ पे ना डिफ़ॉल्ट टेक्स्ट बाद में कंफर्मिंग या फिर कंफर्म्ड ऐसा भी कर सकते हैं, वो सब मैं आपको धीरे धीरे बताऊंगा, इतना जल्दी ये सब होगा नहीं, ठीक है। मान लीजिए आप एक काम करते हैं, मान लीजिए आप इस प्रोडक्ट को डिलीवर कर चुके हो, मतलब सात दिन, आठ दिन या चार दिन, दो दिन के बाद आपका प्रोडक्ट डिलीवर हो चुका है। तो अब आप, आपको प्रोसेसिंग स्टेटस में है क्योंकि इसीलिए आपको यहाँ पे आपको प्रोसेसिंग में दिखाएगा, कंप्लीटेड पे नहीं दिखाएगा। तो आपको अपना एडमिन से भी यहाँ पे कंप्लीटेड पे शो करना होगा, यानी कि डिलीवर हो गया आपका प्रोडक्ट। ओके, तो कंप्लीट हो जाने के बाद कस्टमर को भी कंप्लीट दिखेगा क्योंकि उसका काम हो गया। और यहाँ पे एक ऑर्डर अगेन का भी उस, उस बंदे को ऑप्शन मिलेगा। फिर से ऑर्डर अगेन अगर वो क्लिक करेगा तो वो दो ही, मतलब जो भी प्रोडक्ट वो ऑर्डर किया था वो सब फिर से आ जाएगा। तो ये फ़ायदा होता है और आपको ये कंप्लीट करना ही होगा, ठीक है। अदरवाइज़ आपको रिपोर्ट में नहीं देखने को मिलेगा और आप अपना बिजनेस का हिसाब नहीं रख सकते हो अच्छे से। तो 288, ओके, 41 का ग्रॉस सेल्स है, मतलब डेली डेली ग्रॉस सेल्स हो रहा है, कितना ऑर्डर आपने प्लेस किया है, कितना ऑर्डर आपके वेबसाइट में प्लेस हुआ है, कितना आइटम परचेज हुआ है, ये सब बेसिकली आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ओके, तो यही था बात फ़िलहाल के लिए। आप देख सकते हो कितना पैसा आपने रिफंड किया है, कितना चार्जेस हुआ है, ये सब आपको धीरे धीरे सब कुछ देखने को मिलेगा, don't worry. तो यहाँ पे मैं आपको लगभग लगभग काफ़ी चीज़ें दिखा चुका हूँ सेटिंग्स के ऑप्शन में। ओनली अकाउंट प्राइवेसी के ऑप्शन में आप लोग कस्टमर को काफ़ी सारे चीज़ें अलाउ कर सकते हो या डिसअलाउ कर सकते हो।
जैसे कि allow customers to place order without an account, अगर कोई अकाउंट नहीं बनाता है तो उसे आ, मतलब ऑर्डर प्लेस करने का अगर आप अलाउ करते हो तो कोई बात नहीं, आप अलाउ कर सकते हो। बट काफ़ी सारे वेबसाइट, काफ़ी सारे कंपनीज अलाउ नहीं करती है, उनको अकाउंट बनाना ही पड़ता है तब जाके वो ऑर्डर लगा सकते हैं। इसमें क्या होता है कि कंपनी को स्पैम नहीं मिलता, स्पैम ऑर्डर्स नहीं मिलता है, कम मिलता है स्पैम ऑर्डर्स, और ज़्यादातर लोग वेरीफाइड रहते हैं क्योंकि उसने अकाउंट बनाया एंड then order किया तो उसमें वेरीफाइड रहता है, तो वो फिर वो लोग कंपनी उसको प्रोडक्ट भेज भी देती है और कंपनी का फ़ायदा होता है। अब ये सब चीज़ बहुत सारे चीज़ हैं यार, मैं आपको एक एक करके वर्डप्रेस सिखाने बैठूंगा तो कम से कम एक महीना लगातार आपको वीडियो देखना है और मुझे दो तीन महीना लगातार वीडियो बनाने बनाने के बाद एडिट करना है, उसके बाद ही मैं आपको बता पाऊंगा इतना बड़ा वर्डप्रेस का चीज़ है। ईमेल्स आपको मैं दिखा देता हूँ थोड़ा सा, ये सब आप लोग पढ़ पढ़ के कर लेना यार। यहाँ पे न्यू ऑर्डर मतलब किस तरीके का ईमेल आएगा आपको अगर न्यू ऑर्डर आता है। चलिए जीमेल पे जाते हैं, यहाँ पे हम लोगों ने अपना एडमिनिस्ट्रेशन ईमेल ये वाला देके रखा था, आपको याद होगा। Okay email alert, okay sorry ये वाला ईमेल आईडी नहीं है भैया, इस पे चलते हैं। ओके ईमेल नहीं आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आप मैनेज करो, पहले मैनेज के ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हो अगर आपको किसी भी तरह का नया ऑर्डर आता है तो कुछ, तो ये सब चीज़ें ना मैं आपको बाद में बताऊंगा, फिलहाल कोई ज़रूरत का है नहीं। एडवांस है, इंटीग्रेशन है, ये सब चीज़ें आपको सीखने की ज़रूरत नहीं है फिलहाल। पोस्ट पे चलते हैं, पोस्ट में हमें ब्लॉग पोस्ट देखने को मिलता है जो आपको आपके वेबसाइट में देखने को मिलेगा। तो ये सब ब्लॉग पोस्ट आपको खुद से थोड़ा सा लिख लेना है ताकि लोग क्या करें, ये सब ब्लॉग पोस्ट को भी विजिट करें, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो। और लोगों को आपके बेसिकली कंटेंट मार्केटिंग, मतलब आप कोई प्रोडक्ट अपने वेबसाइट में रखे हो उसके बारे में थोड़ा लिखिए, लोगों को बताइए कि क्यों ये प्रोडक्ट अच्छा है, आपको यूज़ करना चाहिए, आपको परचेज़ करना चाहिए, तो लोग परचेज़ करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये ब्लॉग का एक ऑप्शन है आपके वेबसाइट में जो लोग प्रेफर करता है पढ़ना एंड then ख़रीदना। तो ये एक वही ऑप्शन है, इसको कट करते हैं। तो यहाँ पे सारे ब्लॉग पोस्ट को डिलीट कर सकते हैं हम लोग। पहले तो आप कर ही दीजिएगा एंड उसके बाद आप लोग अपना अपना लिखिएगा। तो फिलहाल ब्लॉग पोस्ट के साथ कोई लेना देना नहीं है क्योंकि होम पेज में ये हमें फ़िलहाल तो दिख नहीं रहा है और ना ही हम लोग ब्लॉग पोस्ट को ऐड करेंगे। ये बस अपने वेबसाइट में आप लोग डालिए, अगर सर्च रिजल्ट के थ्रू आता है तो ठीक है, आपके वेबसाइट में ट्रैफिक भी आएगा। अब आप लोगों को ना ये सब बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा, मुझे पता है, क्योंकि इतना ईजी नहीं है ये सब समझना। बट अगर आपको जो जो मैं बातें दिखा रहा हूँ, जो जो मैं करके दिखा रहा हूँ, वो सब आप करोगे तो आपका वेबसाइट बन जाएगा। अब देखिए, क्योंकि बहुत ही बेसिक चीज़ें था, इसको डॉलर को रुपीज़ में कन्वर्ट करना, फिर ऑर्डर प्लेस कैसे होता है, किस तरीके का पेमेंट मेथड होता है, कैश ऑन डिलीवरी कैसे इनेबल होगा, पेमेंट ऑप्शन किस तरीके से इनेबल होगा, वो पेमेंट ऑप्शन का एक बाकी है, मैं आपको वो दिखाऊंगा लास्ट में, क्योंकि उसमें बहुत सारा माथा ख़राब है, ऐसे नहीं होगा।
ठीक है। उसका मैंने एक ऑलरेडी आगे वीडियो बनाया था, उसी वीडियो को डाल दूंगा मैं लास्ट में, उसमें आप देख लेना। तो ये सब चीज़ें अब किस तरीके से होगा, मतलब इसको कैसे हम लोग करेंगे। तो देखिए यहाँ पे ना हमें, हम विजिट साइट कर रहे हैं ना, तो हमें एडिट विथ एलिमेंटर शो हो रहा है। तो इस पर अगर हम लोग क्लिक करेंगे ना तो हमें क्या शो होगा देखिए। अब हम लोग अपने इस फ्रंट पेज को एडिट कर पाएंगे, लेकिन इसमें एक झंझट है। एलिमेंटर का एक प्रो वर्जन हमें परचेज करके डाउनलोड करना होगा, ऐसे नहीं होगा काम। क्यों नहीं होगा मैं आपको वो भी दिखाता हूँ। ऐसे तो हो जाएगा, देखिए कुछ ज़्यादा नहीं कर पाओगे आप। मतलब मान लेते हैं इस, इसको यूज़ करेंगे। देखो ऐसा बहुत सारा चीज़ है जो होगा, ऐसा बहुत सारा चीज़ है जो नहीं भी होगा, ठीक है। ये सब एडिट करके हम लोग कर सकते हैं। बट मैं आपको क्या करता हूँ ना, जैसे कि यहाँ पे आप देखिए एक चीज़, एलिमेंटर में काफ़ी सारी चीज़, अगर हम लोग मान लीजिए ये सब एक प्रीमेड ऑप्शन है जो कि हम लोग डाल सकते हैं एलिमेंटर पे, ओके। तो यहाँ पे मान लेते हैं ये वाला डालते हैं ताकि हमारे वेबसाइट को और प्रोफेशनल लुक दे सके हम लोग। अगर ये हम लोग खुद से बनाने जाते हैं ना तो बहुत टाइम लगता है, दो लेआउट है, उसके बाद एक बैनर है। मान लीजिए क्योंकि आपका ग्रोसरी का वेबसाइट है मैं मानता हूँ, तो वेबकैम क्या कर रहा है यहाँ पे, तो don't worry ना, आप इसको चेंज कर सकते हो। इमेज मतलब मान लीजिए इसको क्लिक कीजिएगा तो ये वाला ओपन हो जाएगा इसका ऑप्शन, इसको क्लिक कीजिएगा तो ये वाला ऑप्शन हो जाएगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे शॉप मोड पे क्लिक कीजिएगा ना तो किसी भी तरह का लिंक आएगा नहीं, ठीक है। एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, don't worry, ये एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट है हमारा, ठीक है। ये दो जो हम लोग अपने फ्रंट पेज में लोगों को शो कर रहे हैं। अब क्या कीजिए, इमेज आ रहा है एंड चूज़ इमेज करके इस इमेज को हम लोग बदल लेंगे। जो हमारा एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट है उसको रखते हैं। चलिए मैं आपको दिखाई देता हूँ आज। ओके, बहुत सारे क्योंकि इमेजेस हमारे पास आ चुके हैं, क्योंकि आपको पता है क्यों। चलिए इसको चूज़ करते हैं क्योंकि ये शुरू में हमारे पास है। तो ये ना आपको एक चीज़ करना होगा, आप अपना इमेज का जो रेशियो है ना, ये इमेज का रेशियो, जैसे मान लीजिए ये वाला इमेज था, ठीक है, तो चूज़ इमेज अगर मैं करता हूँ तो इस इमेज का जो पिक्सल था 700 बाई 350, उस हिसाब से आपको चूज़ करना है। इसी हिसाब से आपको इमेजेस चूज़ करना है, नहीं तो ये कुछ इस तरीके से ऊपर नीचे आगे पीछे दिखने लगेगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं जो आप लोग एलिमेंटर प्रो के साथ कर सकते हो। और अगर आप लोगों का एलिमेंटर प्रो फ्री वर्जन है, जैसे कि ये तो फ्री वर्जन था, ठीक है, अब कुछ प्रो भी रहता है, यहाँ से देखते हैं, बहुत सारे रहते हैं यार, ऐसा कुछ है नहीं। जैसे ये प्रो वर्जन है तो हमें गो प्रो का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। जब तक हम लोग प्रो वर्जन नहीं चूज़ करेंगे ये सब हम लोग नहीं डाल पाएंगे। अब आप बोलोगे ये सब हमें डालना भी नहीं है, तो ठीक है, नहीं डालना है तो देखिए अब क्या होता है।
तो देखिए यहाँ पे क्या होगा, जैसे कि मान लीजिए हम लोगों ने एक ब्लैंक रखा, ठीक है। अब यहाँ पे हमें बहुत सारे ऑप्शंस ऐसे भी मिलते हैं जो हम लोग डाल नहीं पाएंगे फ्री, जो कि हमें डालना होता है एक्चुअली। जैसे ये सब चीज़ें आप देख सकते हो लॉक है और ये सब चीज़ें फ्री है, तो फ्री वाली चीज़ें उतना कुछ काम का आता नहीं है, बट ये सब चीज़ें हमें काम का आता है। तो आप लोग ना एलिमेंटर प्रो का एक वर्जन ले सकते हो। जैसे कि ये सब चीज़ें लॉक है ना अभी, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि आप एलिमेंटर प्रो किस तरीके से खरीद, देखो अगर आप कोई कोई बिजनेस शुरू कर रहे हो, अपना वेबसाइट बना रहे हो उसी चीज़ की वजह से, तब तो भैया एक सौ रुपये खर्चा करो और उसमें क्या जाता है आपका, ठीक है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ से आप परचेज़ कर सकते हो, इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वैसे तो काफ़ी दाम है इस चीज़ का, लेकिन आपको सस्ते में दिखा देता हूँ। मैं आपको डायरेक्ट लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपको इतना सर्च नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। ट्राई करते हैं, अगर है इनके पास तो ठीक है। हाँ देखिए ये वाला है एलिमेंटर प्रो Super Copy, एक सौ ग्यारह रुपया। तो एक सौ ग्यारह रुपया खर्च करो यार, इसमें क्या ही चल जाएगा आपका, है ना। तो एक सौ ग्यारह रुपया में आप बाय now करके अपना इस चीज़ को कर सकते हो। जैसे कि आपने थीम परचेज़ किया था बिल्कुल वैसे ही कर सकते हो, ठीक है। तो ये आप लोग परचेज़ कर लेना। मैं इस चीज़ का लिंक, इस एलिमेंटर प्रो का लिंक, जो ये लिंक है जहाँ से आप लोग परचेज़ करोगे, उसका नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा, वहाँ से आप लोग परचेज़ कर लेना। ओके, क्योंकि मैंने परचेस किया है और मेरे पास वो फाइल है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ फटाक से कि आपको कहाँ पे अपलोड करना है। आप सिंपली प्लगइन पे जाओ, ऐड न्यू पे जाओ, ठीक है। और मैं आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ, ठीक है, एक मिनट, इंस्टॉल प्लगइन को भी एक बार खोल लेता हूँ। और यहाँ पे देखिए एलिमेंटर के साइड में ना आपको गो प्रो दिख रहा है, यानी कि एक्टिवेट नहीं है ये, प्रो वर्जन एक्टिवेट नहीं है इसमें। ओके ओके, या फिर एक काम करते हैं ना, इसमें चलते हैं। चलिए जो भी है, यहाँ पे गो प्रो दिख रहा है, यानी कि एक्टिवेट नहीं है। तो अपलोड प्लगइन पे क्लिक करते हैं, चूज़ फाइल पे क्लिक करते हैं। और जैसे कि हमने अपना एलिमेंटर प्रो का Super Copy हम लोगों ने यहाँ पे परचेस करके रखा है, जो कि मैंने आपको दिखाया भी आप कहाँ से परचेस कर सकते हो। तो सिंपली ओपन करेंगे, इंस्टॉल करेंगे और थोड़ा सा वेट करेंगे। ये इंस्टॉल हो जाएगा तो हमारा जो एलिमेंटर प्रो का है, ये देखिए यहाँ पे plugin install successfully activated plugin पे क्लिक करते हैं। ओके, तो देखिए यहाँ पे जो एलिमेंटर के साइड में ये दिख रहा था ना गो प्रो, ये अब यहाँ पे नहीं दिख रहा है, तो इसको भी यहाँ पे भी नहीं दिखेगा। इसको रिफ्रेश कर लेते हैं इस पेज को, तो देखिए यहाँ पे नहीं दिख रहा है। तो ये एक बहुत ही अच्छा चीज़ है जो हो गया है। और यहाँ पे जो ताला मारा हुआ है ना आगे, तो इसको भी फिर से एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं ताकि मैं आपको दिखा पाऊँ कि ये जो ताला मारा हुआ था इन सब ऑप्शंस में, वो आपको और नहीं दिखेगा। और आप हर एक तरीके के ऑप्शंस को चूज़ कर सकते हो, यूज़ में ले सकते हो, ठीक है।
तो चलिए थोड़ा सा नीचे आते हैं। देखो प्रो वर्जन होता है ना हर एक चीज़ तो फिर मज़ा आता है, ऐसे फ्री वर्जन में आप लोग नहीं कर पाओगे और मज़ा भी नहीं आएगा। आप बहुत कुछ कर लोगे मैं मानता हूँ, लेकिन आगे जाके एक ऐसा जगह में अटक जाओगे ना जो आपका वेबसाइट बिल्कुल ख़राब करके रखेगा एंड फिर उसके लिए आपको प्रो वर्जन लेना ही पड़ेगा। तो मैं आपको बोलूँगा कि एक सौ ग्यारह रुपये काफ़ी ज़्यादा अमाउंट नहीं है, वैसे भी मैंने आपको काफ़ी सारा पैसा बचाया है इस वेबसाइट को तैयार करने में, तो यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड खुद कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए नीचे आओगे तो ये देखिए आप हर एक ऑप्शन को कर सकोगे, जैसे लॉटी ऑप्शन को भी कर सकोगे, मतलब हर एक ऑप्शन या हर एक तरीके के ऑप्शन को आप लोग यहाँ पे कर सकोगे। और आगे आपका सिर्फ ये सब ऑप्शन ही नहीं, काफ़ी कुछ आ, काम आएगा। अब देखिए पॉपुलर कैटेगरीज, इसको कैसे करना है। अब यहाँ पे हम लोग बैक एंड पे आते हैं। अब यहाँ पे ना हम लोग चलते हैं ई कॉमर्स पर, ई कॉमर्स पर नहीं प्रोडक्ट्स पर। प्रोडक्ट्स के कैटेगरीज है हमारे जो हम लोग बना बना मतलब ऑलरेडी प्रीमेड कैटेगरी है ये सब, ठीक है, जो आपको यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है। ये आपका फ्रंट एंड वेबसाइट है जो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। अगर आप लोग प्रीव्यू चेंजेस करके देखोगे ना तो आपको देखने को मिलेगा आपका वेबसाइट किस तरीके से दिख रहा है अभी फ़िलहाल। तो देख लीजिए एक बार, जैसे कि हमें ये चार कैटेगरी देखने को मिल रहा है, ओके। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको चेंजेस करेंगे और इसको चेंजेस करने के लिए हम लोग यहाँ से चेंज कर सकते हैं इसको, या फिर वैसे यहाँ से हम लोग चेंज फ़िलहाल नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये जो एक प्रीमेड ऑप्शन है। तो जैसे कि मैं आपको एक चेंज करके दिखाता हूँ, टॉयज़ वाला दिख रहा है ना आपको, तो यहाँ पे देखिए टॉयज़ वाला ये है, तो इसको एडिट पे क्लिक करते हैं। और क्योंकि हमारा एक grocery website है तो चलिए थोड़ा सा आइडिया लेते हैं। एक काम करते हैं, वेवरेज, ग्रॉसरी में वेवरेज आता है तो इमेज ऑप्शन को चूज़ करते हैं। एंड मैं आपको बताऊंगा कि आपको एक ही तरीके का पिक्सल का लेना है, ओके। तो यहाँ पे देखिए ये मैं चूज़ कर लेता हूँ, इसको क्या करूँगा, ये एच डी में आ नहीं रहा है, ओके पी एन जी में आ गया, चलिए बहुत अच्छा। सेव इमेज पे क्लिक करूँगा। देखिए यहाँ पे एक चीज़ देखने लायक है कि ये इसका पिक्सल कितना है, सात सौ सत्ताईस इंटू सिक्स फिफ्टी वन, ठीक है। और यहाँ पे हम लोगों का जो प्रीमेड दिया गया है इसका पिक्सल कितना है ये देख लेते हैं। इसका पिक्सल है दो सौ अस्सी बाई दो सौ अस्सी, यानी कि हमें दो सौ अस्सी बाई दो सौ अस्सी का इमेज डालना है, ओके। तो हम लोग क्या करेंगे, कैनवा पे चलेंगे। कैनवा एक तरीके का फोटो एडिटिंग सॉफ्टवेयर आप कह सकते हो, ऑनलाइन वाला है। इसमें ज़्यादा आपका प्रॉब्लम नहीं होगा। आपको ये मैं अच्छा से सिखाऊंगा, कैनवा का एक ट्यूटोरियल बना दूंगा मैं एक दिन, जहाँ पे आप लोग सीख सकते हो। क्रिएट डिज़ाइन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे कस्टमाइज साइज पे क्लिक करेंगे, क्योंकि हमें जैसे कि मैं आपको दिखा रहा था 280 बाई 280 का पिक्सल चाहिए, इसीलिए हम लोग कैनवा में आए ताकि 280 बाई 280। अब यहाँ पे क्रिएट न्यू डिज़ाइन पे क्लिक करेंगे तो हमारा एक लेआउट बन जाएगा यहाँ पे, ओके। तो यहाँ पे एक लेआउट बन गया है। तो अब हम इस होम पेज को ओके अपलोड पे क्लिक करते हैं, अपलोड मीडिया पे क्लिक करते हैं और इस इमेज को चूज़ कर लेते हैं जो 280 बाई 280 से काफ़ी गुना ज़्यादा बड़ा है। अब क्या करेंगे हम लोग इस इमेज को चूज़ करके यहाँ पे कुछ इस तरीके से सेट कर देंगे।
इसको सेंटर में सेट कर लेते हैं। ओके, तो ये कुछ इस तरीके से इमेज सेट हो चुका है। इसको सिंपली डाउनलोड पे क्लिक करेंगे और ये कुछ इस तरीके से डाउनलोडिंग हो जाएगा और ये हो भी चुका है डाउनलोड। ओके, अब मैं आपको दिखाता हूँ कैसे हम चेंज करेंगे इस चीज़ को यहाँ पे। तो जैसे ये टॉयज़ का ऑप्शन है, मान लेते हैं हम लोगों ने क्योंकि एक grocery website ओपन किया है तो यहाँ पे बेवरेजेस, क्योंकि हम लोगों ने अभी जो फोटो बनाया है वो बेवरेजेस या ड्रिंक्स कैटेगरीज में आप लोग डाल सकते हो। इसको सिंपली ड्रिंक्स लिखिए, ड्रिंक्स एंड जूसेस आप लिख सकते हो। ओके, तो यहाँ पे हम लोग स्लग में भी सेम चीज़ देंगे, ड्रिंक्स। और यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान देना है, स्लग में हम स्पेस के बदले हाइफन का यूज़ करेंगे, हाइफन, ठीक है। ये जो हाइफन होता है ना, ये यूज़ करेंगे, तो इसको सटाएंगे, स्पेस नहीं देंगे। ड्रिंक्स और क्या था, जूसेस। ओके, तो पेरेंट कैटेगरी हमें चूज़ नहीं करना है, डिस्प्ले टाइप भी चूज़ नहीं करना है। यहाँ पे आप लोग रिमूव इमेज पे क्लिक कीजिए एंड अपलोड इमेज पे क्लिक कीजिए, अपलोड फाइल पे क्लिक कीजिए। जो हम लोगों ने अभी अभी कैनवा से बनाया है उस इमेज को हम लोग यहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं, अपलोड कर लेते हैं, सॉरी। और ये 280 बाई 280 में अपलोड हो चुका है, आप देख सकते हो 280 बाई 280 में अपलोड हो चुका है। यूज़ इमेज पे क्लिक करते हैं एंड इस इमेज को हम लोग कर देते हैं भैया अपडेट। और राइट, अब हम लोग अपना वेबसाइट को फिर से देखेंगे। यहाँ पे ये रिफ्रेश नहीं है, don't worry. यहाँ पे हम लोग प्रीव्यू चेंजेस पे क्लिक करेंगे ना तो हमें देखने को मिलेगा नया क्या क्या चेंजेस हुआ है हमारे वेबसाइट में। तो अभी तो बस शुरुआत है हमारे वेबसाइट को चेंज करने का, अभी धीरे धीरे होगा। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो ड्रिंक्स एंड जूसेस का एक ऑप्शन आ रहा है और वही इमेज के साथ आ रहा है जो इमेज हम लोगों ने डाला था। ठीक है जी, तो ऐसे करके बेसिकली आपको अपने जितने भी कैटेगरीज हैं ये आपको चेंज करने हैं। ठीक है, क्लॉक्स हैं, कुकिंग्स है, ड्रिंक्स है, ये सब जितने भी कैटेगरीज है वो आप धीरे धीरे चेंज करोगे। आ, एक मिनट, इसमें तो आप देख सकते हो ड्रिंक्स एंड जूसेस बोल के कैटेगरी हो गया एंड जो इमेज हम लोगों ने डाला था वही इमेज यहाँ पे शो हो रहा है। तो इमेज आप लोग वैसे ही करके चेंज कीजिए अपना, और वैसे ही करके 280 बाई, एक बार हम लोगों ने 280 बाई 280 कर लिया ना, अब हम लोग आराम से कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं ग्रॉसरी में क्या एक कैटेगरी होगा, थोड़ा बताइए। अमेज़ॉन फ्रेश पे चलते हैं आइडिया लेने के लिए। अरे यार इतना गर्मी में टाइपिंग एरर हो जा रहा है। अमेज़ॉन फ्रेश पे चलते हैं थोड़ा सा आइडिया लेने के लिए किस तरीके का ब्यूटी प्रोडक्ट्स कहाँ से आ गया, ड्रिंक्स, ओके, फूड, स्नैक्स। तो एक काम कर सकते हैं हम लोग स्नैक्स का एक आइटम डालते हैं। तो है, है। तो गूगल से हम लोग कोई भी तरीके के स्नैक्स का आइटम डालते हैं। ओके, कुछ हमें ढंग का नहीं मिल रहा है, या तो आप ये सब डाल सकते हो यार, ये सब के अंदर ही आप लोग लेज वगैरह डाल सकते हो, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा ना थोड़ा अच्छा से, ताकि लोग समझ जाए कि किस तरीके का प्रोडक्ट अंदर में है।
तो चलिए ना इसको ही डाल देते हैं एग्जांपल के लिए, एक लेस को डाल देते हैं। लेकिन आप देख सकते हो 500 बाई 500 पिक्सल का है तो हमें ये नहीं चलेगा, बट इसको हम लोग सेव कर लेंगे। सेम प्रोसेस के साथ मैं आपको फिर से एक बार एग्जांपल दिखा रहा हूँ। ये ऑलरेडी हमारा 280 बाई 280 पिक्सल है, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो अपलोड इमेज पे क्लिक करेंगे और जो इमेज हम लोगों ने अभी अभी डाउनलोड किया 500 बाई 500 का, उसको छोटा करने के लिए बेसिकली हम लोग ये कर रहे हैं। अब आप देख सकते हो इसको हम लोग सेंटर में लेंगे, ठीक है। तो मान लेते हैं ये हमारा सेंटर है, इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, नहीं तो दिखेगा वहाँ पे गंदा। ओके, तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से हो गया, इसको भी डाउनलोड कर लेते हैं फटाक से। ये सब जो आएगा आएगा, ये डाउनलोड हो चुका है नीचे। यार मैं आपको सस्ता में बताऊंगा यार कैसे वेबसाइट बनाना है, वो भी मस्त वेबसाइट। तो चलिए यहाँ पे लाइटनिंग को, लाइटिंग को चेंज करते हैं, काहे का लाइटिंग, तो लाइटिंग को चेंज करते हैं। यहाँ पे एडिट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे क्या रखेंगे, स्नैक्स, ठीक है। यहाँ पे भी हम लोग लाइट को चेंज करके स्नैक्स, ओके। यहाँ पे remove image, upload add image, upload files, new file को करेंगे क्योंकि हम लोगों ने जो बनाया अभी लेज, तो चलिए भैया लेज हो जाएगा अभी। यूज़ इमेज, तो यहाँ पे इमेज आप देख रहे होंगे। अब आपको सीधा सिंपली सेव कर लेना है, अपडेट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे हमारा वेबसाइट पुराना वाला है, फिर से क्या करेंगे, प्रीव्यू चेंजेस पे क्लिक करेंगे। चलिए मतलब क्या क्या चेंजेस नया हो रहा है अभी हमारे वेबसाइट में, वो शो अप होगा। नीचे आएंगे, ऊपर में तो अभी हम लोगों ने किसी भी तरह का छेड़खानी नहीं किया, इसलिए आपको दिख नहीं रहा है, बट don't worry, हम लोग करेंगे सब कुछ। यहाँ पे देखिए अब आपको पॉपुलर कैटेगरी में स्नैक्स देखने को मिल रहा है, वो भी हमारा जो, जो भी हम लोगों ने डाला था इमेज उसके साथ स्नैक्स देखने को मिल रहा है, जो कि हम लोगों ने बनाया था। तो इसी तरीके से ना बेसिकली आप लोग अपना कैटेगरी एडिट कर लेना, जैसे कि मैंने आपको दिखाया। अब हर एक, हर एक कैटेगरी एडिट करने बैठूंगा तो आपको अभी टाइम वेस्ट होगा, मेरा भी होगा। मैंने आपको दो दिखा दिया तो अब आप हर एक कर सकते हो, जितना भी कैटेगरी डालना है आप डाल सकते हो। अब आपको एक मन में ये हो रहा होगा कि एक दो तीन चार, चार कैटेगरी आपको यहाँ पे दिख रहा है, बट आपको और भी ज़्यादा कैटेगरी रखना है। मान लेते हैं एक दो तीन चार पाँच छः, छः कैटेगरी है, बट आपको यहाँ पे चार ही कैटेगरी देखने को मिल रहा है। उसके लिए आप क्या करो ना, आप अपना एलिमेंटर, जो एलिमेंटर ओपन है, एडिट वाला ऑप्शन है, जो हमें एडिट करने का ऑप्शन दे रहा है, उस पर आइए एंड इस पर क्लिक कीजिए। इसके बीच में क्लिक करते हैं। चलिए ये क्या चीज़ है एक मिनट देख लेते हैं। ओके, इसको हम लोग चेंज कर सकते हैं यार, थोड़ा सा वेट करते हैं। और यहाँ पे मान लेते हैं एक कैटे अपना एक बनाते हैं ये चीज़, ठीक है। यहाँ पे एक हम लोगों ने मान लीजिए ऐसे करके आपको करना है कुछ इस तरीके से, इसको सिलेक्ट कर, करते हैं इस लेआउट को, तो ऑलरेडी एक है तो इसको एक करते हैं। तो यहाँ पे कैटेगरी सिलेक्ट कर सर्च करते हैं, कैटेगरी इसमें नहीं है, प्रोडक्ट लिखते हैं, प्रोडक्ट।
प्रोडक्ट कैटेगरीज, ओके, इसको सिलेक्ट कर लेते हैं, देखते हैं ये वाला काम करता है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पे सारे ऑप्शंस हमें देखने को मिलता है। ग्रिड के ऑप्शन पे आप अगर नेविगेशन के ऑप्शन पे करोगे तो कुछ इस तरीके से छोटे-छोटे ऑप्शन देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी ऑसम लग रहा है, नया आ, मतलब नया थोड़ा डिज़ाइन का लग रहा है। तो एक तो आप लोगों ने अपने पॉपुलर कैटेगरी को चार हिस्से में दिखा दिया, जो भी आपका पॉपुलर कैटेगरीज हैं वो तो आप लोग यहाँ पे इमेज के साथ दिखा रहे हो, और यहाँ पे जितने भी आपके तरीके के दूसरे दूसरे कैटेगरीज हैं वो आपको छोटे छोटे दिख रहे हैं, जो कि ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। आप काफ़ी तरीके से या फिर ग्रिड मतलब आप ऐसे ही दिखाना चाहते हो छः, या फिर आप और और दो कैटेगरी चूज़ करके इसको डिलीट कर देना चाहते हो तो भी आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बट इस केस में हम लोग क्या करते हैं, इस केस में यहाँ पे क्लिक करेंगे, ओके, यहाँ पे बीच में क्लिक करेंगे, जनरल कंटेंट जनरल पे जाएंगे, ठीक है, स्टाइल पे नहीं जनरल पे, एंड यहाँ पे नेविगेशन पे क्लिक कर देंगे। तो क्या होगा, थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। आ, हम लोग का जो पॉपुलर कैटेगरी है वो तो इमेज के साथ एक्सक्लूसिव दिख रहा है, बाकी जो भी हमारे पास ऑल कैटेगरीज हैं वो भी हमें यहाँ पे दिख रहा है। ओके, तो ये सब आप लोग चेंज वेंज करके देख सकते हो, ये सब थोड़ा डिफरेंट डिफरेंट टाइप के चीज़ें होते हैं, ठीक है। यहाँ पे कैटेगरीज में आप और भी मान लेते हैं, तो आप अगर चाहते हो कि इस चीज़ में स्पेसिफिक कैटेगरीज को ऐड किया जाए तो आप यहाँ पे कैटेगरी में सर्च करके ऐसे करके सर्च करके आप कैटेगरीज डाल सकते हो। और अगर आप चाहते हो हर तरीके का कैटेगरी शो हो तो यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं डालना है और ये ऑटोमेटिकली हर तरीके का कैटेगरी शो होगा। अपडेट करने के बाद हमारा जो वेबसाइट हम लोग देखेंगे प्रीव्यू चेंजेस करके, वो देख लीजिए। तो यहाँ पे ये हमारा वेबसाइट है जो कि ऊपर में अभी हम लोगों ने कुछ किया नहीं है, तो नीचे अभी हम लोग कर रहे थे तो नीचे कुछ इस तरीके से दिख रहा है। पॉपुलर चार कैटेगरी, देखिए आप धीरे धीरे और भी कैटेगरीज डालोगे ना तो और अच्छा लगेगा, और हो सके तो इसके नीचे भी कुछ डिज़ाइन देने के बाद हम लोग अगर ये डालते हैं तो और अच्छा लगेगा। अब मैं जाता हूँ डिनर करने, डिनर करने के डिनर करके मैं आता हूँ, उसके बाद हम लोग फिर शुरू करते हैं आराम से। अच्छा।